Hey everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सिंपल सा मेकअप लुक बताऊंगी और करके दिखाऊंगी जिसको कि अगर आप करना चाहेंगी तो बहुत ईजिली कर पाएंगी। ये बहुत ही कम चीज़ों की हेल्प से और बहुत ही कम टाइम में आप ऐसा मेकअप कर लेंगी। और सबसे अच्छी बात कि अगर आप एक Housewife हैं और आपके यहाँ कोई डे फंक्शन है और उसके लिए आपको खुद से रेडी होना है और बहुत जल्दी से रेडी होना है, तो मैं आपको आज कुछ ऐसे आइडियाज़ दूंगी उनको कि अगर आप फॉलो करेंगी और इस तरह से आप मेकअप करेंगी तो आप बहुत बढ़िया सा, बहुत ही कम टाइम में आप ऐसा मेकअप कर लेंगी। और सबसे अच्छी बात कि जितनी चीज़ें आपके पास होंगी आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आपको बहुत ही कम चीज़ों के साथ आप ऐसा मेकअप कर लेंगी। आज मैं यहाँ आपको बहुत ईजी और सिंपल सा मेकअप लुक बताऊंगी, वो भी Housewife के लिए जिन्हें। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी ज़रूर से शेयर करिएगा, जिससे उनको भी थोड़ी सी हेल्प मिल सके अगर उनको इन सारी चीज़ों की नीड हो तो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने पूरे बालों को इस तरह से अच्छे से सिक्योर कर लेना है किसी क्लच की हेल्प से, जिससे कि मेकअप करते टाइम जो आपका बाल है वो आपके मुंह पे बिल्कुल ना आए, जिससे कि आप अच्छे से मेकअप कर पाएँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने फेस को क्लीन करना होगा। चाहे तो आप फेस वॉश करें या फिर आप गुलाब जल की हेल्प से अपने पूरे फेस को इस तरह से क्लीन कर लेंगे। यहाँ मैंने टॉवल को गीला कर लिया है, उसके बाद मैं अपने पूरे फेस को इस तरह से क्लीन कर रही हूँ। उससे पहले मैंने फेस वॉश किया था, तो आपको जो सही लगे आप वो करें। आप चाहें तो इसमें गुलाब जल का यूज़ कर सकती हैं, वो भी बहुत बढ़िया सा ऑप्शन है। एंड इसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मेकअप से पहले हमारी स्किन के लिए, हमारे फेस के लिए, क्योंकि हमारी जो स्किन होती है वो ड्राई हो जाती है फेस वॉश करने के बाद। तो इस तरह से आपको कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसको लें और इस तरह से अपने पूरे फेस में, अपने नेक के चारों तरफ और अपने कानों के पास अच्छे से इसको अप्लाई करेंगी। और मेकअप करने से सबसे पहले आपको क्या करना है, ये वैसलीन लेनी है जो कि सबके यहाँ इजीली मिल जाती है, और अपने होंठों पे इस तरह से इसको लगा लेना है, जिससे जो आपके होंठ है वो बढ़िया से मॉइस्चराइज़ हो जाए और वो लिपस्टिक अच्छे से उसमें लग जाए।
जिस
तो ये करना है आपको। एंड उसके बाद आपको जो भी आप कंसीलर यूज़ करती हूँ आप उसको लेंगी। तो यहाँ मैंने ये कंसीलर लिया है, जो भी आप यूज़ करती हूँ आप वो कंसीलर लेंगी। और सबसे पहले अगर आपके फेस में कोई दाग धब्बे या आपको डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है तो उस उस जगह आपको इस तरह से कंसीलर को अप्लाई करना है। अगर आपके आंखों के नीचे काले घेरे हैं या फिर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम थी और आपके चेहरे में बहुत सारे दाग धब्बे आ गए हैं तो आप उसको कवर करने के लिए इस तरह से कंसीलर का यूज़ करेंगी। और यहाँ मैं इसको अपनी उंगलियों की हेल्प से कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा सही लगता है। और ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा मेकअप ब्रश से ही करें, जो आपको ठीक लगे, जो आपके लिए easy हो, जो आपके लिए कंफर्टेबल हो वही करें।
तो ये देखिए कुछ इस तरह से। और यहाँ मैं बहुत ही कम चीज़ों की हेल्प से आपको मेकअप बता रही हूँ जो कि हाउस वाइफ के लिए है। अगर आप भी हाउस वाइफ हैं और आपके पास बहुत ज़्यादा मेकअप की चीज़ें नहीं हैं और आपको तुरंत से तैयार होना है तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कर सकती हैं। ये देखिए मैंने कंसीलर अप्लाई कर लिया है। ये देखिए, इसके बाद आपको एक से दो मिनट के लिए अपने फेस को ऐसे ही करना है मसाज, जिससे कि वो अब्जॉर्ब हो जाए अच्छे से। एंड फिर आपको फाउंडेशन लेना है। तो यहाँ मैंने लैक्मे का फाउंडेशन लिया है, आपके पास जो हो आप जो यूज़ करती हूँ उसको लें। और यहाँ मैं अपने हाथों में इस तरह से इसको ज़रा सा इस तरह से इसको ले रही हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फाउंडेशन का यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा इससे स्किन ड्राई लगने लगती है, तो इसलिए मैं इसमें ये थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र भी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। अगर आप केवल फाउंडेशन लगाना चाहें तो केवल फाउंडेशन लगाएँ। यहाँ मैं इन दोनों को मिक्स करके लगाती हूँ, जिससे कि वो थोड़ा सा मुझे अच्छा सा लगता है और वो मेरे फेस में खूब अच्छे से लग जाता है, क्योंकि केवल फाउंडेशन लगाने से वो थोड़ा सा मुझे ड्राई लगने लगता है। तो इस तरह से अपने पूरे फेस में जहाँ जहाँ आपको लगे हर जगह आप इस तरह से इसको थोड़ा थोड़ा करके फाउंडेशन और इसको जो कि हमने मिक्स करके बनाया है, इसको अपने पूरे फेस में, कानों के पास और गले के पास हर जगह इसको इस तरह अप्लाई करेंगे। और किसी ब्यूटी ब्लेंडर या फिर स्पंज जो भी आपके पास हो, या आप इसको उंगलियों के हेल्प से भी कर सकती हैं। इस तरह से आप इसको हल्के हाथों से डैब डैब करके आप इसको पूरे में अप्लाई करेंगी। और आप इसको थोड़ा सा टाइम ज़्यादा सा देकर आप अगर इसको करेंगी तो खूब बढ़िया सा आपके फेस में अप्लाई हो जाएगा। इस तरह से आपको हर जगह इसको अप्लाई करना है खूब अच्छे से। एंड फाउंडेशन लगाने के बाद हमारे फेस में एक अलग सा ही ग्लो आता है, तो आप इसको कभी भी अवॉइड ना करें। फाउंडेशन हमेशा मेकअप में लगाएँ अपने फेस में। तो ये देखिए यहाँ मैं थोड़ा सा फाउंडेशन और इस तरह से अप्लाई करूँगी, जिससे कि ये एरिया थोड़ा सा हाईलाइट हो जाए। तो अगर आपको भी ऐसा पसंद हो तो आप ज़रूर से करें। तो ये देखिए नोज़ एरिया में इस तरह से मैं इसको थोड़ा सा फाउंडेशन अलग से लगाकर और इस तरह से इसको अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि इस एरिया में और अच्छे से ये आ, ये थोड़ा सा हाईलाइट कर देगा तो अच्छा लगेगा। और अगर आप यहाँ हाइलाइटर लगाना चाहेंगी तो वो अच्छे से अप्लाई भी हो जाएगा अगर इस तरह से आप फाउंडेशन का यूज़ करेंगी तो। तो ये देखिए यहाँ मेरा मेकअप डन है इस तरह से। एंड ये देखिए पूरा पैलेट है और इसमें शेडो है और हाइलाइटर है, इसमें सारी ही चीज़ें एक साथ दी हुई हैं। तो इसमें से थोड़ा सा मैं फेस पाउडर लेकर और अपने फेस में इस तरह से अप्लाई करूँगी, जिससे कि हमारा मेकअप अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि मैंने भी फाउंडेशन लगाया था तो इसको सेट करने के लिए इस तरह से मैं अपने पूरे फेस में और अपने नेक एरिया में हर जगह इस तरह से फेस पाउडर को अप्लाई कर लूँगी, जिससे कि वो पूरा मेकअप सेट हो जाए और देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। तो इस तरह से आप कर लेंगी।
हर जगह। तो ये मेकअप मैं housewife के लिए बता रही हूँ कि अगर उनके यहाँ कोई डे फ़ंक्शन हो तो आराम से कर सकती हैं, बहुत जल्दी से मेकअप हो जाएगा। तो अगर आपको आई शेडो पसंद हो तो आप इस तरह से अपनी उंगलियों की हेल्प से या फिर अगर आप ब्रश से लगाती हूँ जिससे भी आपको ठीक पड़े, आप उससे आई शेडो ज़रा सा लेकर लगा सकती हैं। तो यहाँ मैंने गोल्ड कलर में थोड़ा सा लिया है क्योंकि अगर आप डे में ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा डार्क लगाएँगी तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपको पसंद हो तो लगाएँ, नहीं तो मत लगाएँ। एंड यहाँ अब मैं लगा रही हूँ ये आईलाइनर। तो ये देखिए, और यहाँ मैंने ये पेंसिल वाला आईलाइनर लिया है, बहुत बढ़िया सा होता है। अगर आपको कम आता है लगाना तो आप इस तरह से ज़रूर से ट्राई करें, इससे आप ज़रूर से लगा पाएँगे अच्छे से। तो और यहाँ मैंने मस्कारा वगैरह नहीं लगाया है और ना ही काजल लगाया है क्योंकि काजल मुझे थोड़ा सा कम पसंद है। और अगर आपको पसंद हो तो आप ज़रूर से अप्लाई करें काजल भी। तो यहाँ मेरा आईलाइनर लग के कंप्लीट हो चुका है, बहुत बढ़िया से अप्लाई हुआ है। ये देखिए कुछ इस तरह से है और आप इसको एज अ काजल भी अप्लाई कर सकती हैं। आइकॉनिक का है, आप इसको ज़रूर से एक बार देख सकती हैं। अगर आपको पसंद हो तो आप इसको ले सकती हैं और ये बहुत easy होता है इसको अप्लाई करना। तो ये देखिए, एंड अब मैं लास्ट में लगाऊंगी लिपस्टिक। तो यहाँ मैंने लैक्मे की लिपस्टिक ली है, वो भी डार्क रेड, जो कि मुझे बहुत पसंद है। तो यहाँ मैं लिपस्टिक अप्लाई कर लूँगी इस तरह से। आपको जो कलर पसंद हो आप जो लगाती हूँ। अगर आप लाइट शेड में लगाती हूँ लाइट लगाएं, नहीं तो डार्क लगाएं। तो यहाँ मैं लिपस्टिक अप्लाई कर लूँगी क्योंकि बिना लिपस्टिक के मेकअप हमारा कंप्लीट नहीं होता है। तो ये देखिए, और सबसे लास्ट में मैं लगा रही हूँ बिंदी, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके बिना तो लुक कंप्लीट होता ही नहीं है। और अभी आप देखिएगा एक बिंदी लगाने मात्र से बहुत बढ़िया सा लुक आता है। तो यहाँ मैं डार्क रेड कलर की ही बिंदी लगाऊंगी जो कि मुझे बहुत पसंद है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने बिंदी अप्लाई कर ली है। तो यहाँ मेरा मेकअप कंप्लीट है और अपने बाल को थोड़ा सा मैं बना लेती हूँ, जैसा भी आपको पसंद हो हेयर स्टाइल आप वैसा बनाएं। तो यहाँ मैं सिंपली एक क्लच लगाऊंगी अपने बाल में, तो इस तरह से आप कोई सा भी हेयर स्टाइल बना सकती हैं जो आपको पसंद हो। और डे फंक्शन के लिए तो बहुत बढ़िया सा ये मेकअप है, बहुत simple है, बहुत easy है और झट से हो भी जाता है। और अब मैं लगाऊंगी सिंदूर, क्योंकि इसके बिना तो पूरा लुक ही अधूरा है। तो ये देखिए इस तरह से मैं लिक्विड वाला सिंदूर लगा रही हूँ। तो आपको जो पसंद हो, अगर आप पाउडर वाला लगाती हूँ तो पाउडर लगाएं, वरना आप ये लगाएं जो आपको पसंद हो। तो यहाँ मैं इस तरह से सिंदूर अप्लाई कर लूँगी और अब मेरा जो लुक है वो एकदम से कंप्लीट है किसी भी फंक्शन के लिए, वो भी डे फंक्शन के लिए। तो यहाँ मैंने बहुत ही लाइट सा मेकअप किया है और बहुत ही कम चीज़ों की हेल्प से किया है, जो कि सबके पास होता है, सारी ही लेडीज़ के पास होता है। तो अगर आपके यहाँ कोई ऐसा फंक्शन है छोटा मोटा तो आप ज़रूर से ये मेकअप ट्राई कर सकती हैं।
तो ये थी आज की मेरी छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी और अगर आपको पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you, thanks for watching.